Doctor Balwinder Kaur ji, doctor Karan Singh ji, परम आदरणीय प्रोफेसर दिलीप सिंह जी, वृषभदेव शर्मा जी, टीवी कट्टीमनी जी, सभागार में उपस्थित सभी गुरुजनों और मेरे प्रिय छात्र छात्राओं, शमशेर शताब्दी समारोह पर मौलाना आज़ाद राष्ट्रीय उर्दू विश्वविद्यालय और दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित इस राष्ट्रीय संगोष्ठी के उद्घाटन सत्र से लेकर कल विभिन्न सत्रों में शमशेर पर, शमशेर के बहाने भाषा पर, हिंदी और उर्दू पर, साहित्य पर बहुत चर्चाएं हुई, मजबूत चर्चाएं हुई और कई चिंताएं उभर कर सामने आई, विचार सामने आए। और बैठे-बैठे, क्योंकि मेरा प्रपत्र आज था, डायरी लेखन का संदर्भ, और ताज्जुब होता है कि शमशेर भी अपनी डायरियों में उन सभी चिंताओं से रूबरू होते दिखाई देते हैं, उससे गुफ्तगू करते दिखाई देते हैं। आज जब मैं अपना प्रपत्र सामने रखूंगी तो आप पाएंगे कि वो सारी चिंताएं इनकी डायरियों में उभर कर आई हैं। एक डायरी फरवरी अट्ठावन की, सन अट्ठावन की तारीख पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। उस डायरी में वे लिखते हैं, मोटी बात मैं सिर्फ यह जानता हूं कि भाषा में दुनिया की चाहे कोई भाषा हो, चाहे उसका नाम हमने या हमारे विद्वानों ने भी कभी सुना हो या न सुना हो, जान जरूर होती है, एक गर्माहट सी। क्या कहा? जबान में लहजा और मुहावरा और उसका खास अंदाज कोई विशेष महत्व नहीं रखता। कोई इन चीज़ों के प्रति उपेक्षा बरते तो बरते, मगर मैं खुद तो ऐसा सोचना अपने लिए पाप यानी भारती माँ का अपमान समझता हूँ।
बात हिंदी और उर्दू पर भी लगातार हो रही है। हिंदी, उर्दू, हिंदुस्तानी तीनों पर अपने डायरी में वे अलग-अलग जगह पर विचार करते हैं। एक स्थान पर उन्होंने लिखा है, जरा हाँ मिलाइए तो कुर्तुल एन हैदर की उर्दू को मसलन भगवती बाबू की हिंदी से। हाँ हाँ मिला लीजिए अमृतलाल नागर की भी हिंदी से। जनाब, कौन सी विदेशी भाषा आपकी नज़रों में ज़्यादा विदेशी लगती है और सुदेशी कौन सी? उसके आगे लिखते हैं, सलाम। हाँ, इससे उर्दू हिंदी का सूक्ष्म भेद, अपने और उनके राज जरूर खुल जाएगा। डर है कोई लंबा और गहरा भरम टूट न जाए। आह काश, मगर हम काफ़ी थिक स्किन हैं। शुक्र है अल्लाह मियाँ का। तो मैंने जैसे कहा कि कल से जब मैं ये सुन रही थी तो बार-बार उनकी डायरियों के पन्ने मेरी नज़र के सामने से घूम रहे थे। इस डायरी में हिंदी, आगे वो ये भी बात जाहिर करते हैं कि इस हिंदी नाविल का इतिहास लिखने की ख्वाहिश उन्होंने जाहिर की है इसी डायरी में। पर वह इतिहास कैसे होगा, इस पर वे लिखते हैं, मैं एक हिंदी नाविल का इतिहास लिखूंगा जिसमें उर्दू हिंदी का भेद कतई न होगा। बेहद ही ज़रूरी और अहम यह किताब होगी। जनाब, इस किस्म की किताब दोनों के मिले-जुले इतिहास की भी होनी चाहिए। दरअसल अव्वल तो खालिस हिंदुस्तानी खड़ी बोली की, दूसरी दोनों के महान साहित्य का मिला-जुला इतिहास। तो ये उन्होंने सन अट्ठावन की अपनी डायरी में लिखा है। तो सोचिए कि वो सारी चिंताएं चिंताएं और उस पर अपनी अपनी विचार वे अपने डायरी में बराबर लिखते हैं। वैसे डायरी लेखक के अत्यधिक निकट की विधा होती है और अपने मूल रूप में तो प्रकाशन के उद्देश्य से तो कोई रचनाकार या कोई भी डायरी नहीं लिखता, लेकिन जब वह प्रकाशित हो जाए और एक उच्च स्तरीय साहित्यिकता उसमें मिले, जहाँ पर रचनाकार के अपने विचार, अपनी चिंता, मेरा प्रपत्र उसी पर आधारित है।
शमशेर जी, उनके स्वभाव पर कल चर्चा हुई। बड़े निश्चल स्वभाव के, कोमल स्वभाव के, भावुक, संवेदनशील, संकोची स्वभाव के व्यक्ति थे। उनकी डायरियों में उनकी स्वभावगत भावुकता, कोमलता, संकोच सभी के दर्शन होते हैं, लेकिन कहीं पीड़ा और अकेलेपन का एहसास ज़्यादा गहरा दिखाई देता है। मैंने आज जब सुबह का सत्र हुआ और डॉक्टर परम आदरणीय नामवर सिंह जी को सुना, डायरी जितनी भी उपलब्ध इस समय मेरे पास है, पढ़ने के बाद बहुत कुछ बीच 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 में कड़ियाँ बिखरी हुई थी। आज जब सुबह संस्मरण हम लोगों ने सुने तो बहुत सारी बातें जो प्रश्न बनकर डायरी पढ़ते समय मेरे जहन में आई थी, उसका समाधान मुझे मिला। और बहुत पढ़ना और जानना बाकी है, लेकिन यहाँ सितंबर 12, 1962 को लिखी दो डायरियाँ हम देखें। तुमने मेरा विश्वास कभी नहीं किया, कभी नहीं। चाहता हूँ मैं एक तोल मशीन की झीरी होऊं जिसमें से कि एक छपा हुआ कार्ड निकले और मैं सचमुच विश्वसनीय हो जाऊं। आगे वे लिखते हैं, मुझे किसी से कुछ नहीं कहना चाहिए, यह भी नहीं चाहता कि मुझसे कोई कुछ न चाहे, कोई रोक नहीं, पर मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए। उसी दिन, एक ही दिन की दो डायरियां हैं, उसी दिन आगे रात 12 बजे वो डायरी लिखते हैं। डायरी क्या है? चार पंक्तियां हैं। मेरी जान इतनी सरल है, फिर ये तनाव क्यों, ये खिंचाव क्यों, कोई मुझसे भी है गरीब क्यों, है किसी का मुझसे लगाव क्यों, मेरा ही इम्तिहान है हर एक पल घड़ी। डायरी ख़त्म। और जैसे मैंने कहा कि इस डायरी में नितांत उनके, अ, उनकी निजी अनुभूतियाँ और उनके दिमाग में क्या चल रहा था वह जो है, अ, अभिव्यक्त हुआ है।
वे एक जगह कहते हैं, क्योंकि दुख कई पीड़ाएं कई तरह की उनके साथ थी। एक जगह उन्होंने लिखा है, मैं युग की नज्म को शायद ज़्यादा सही पहचानता हूँ और फिर भी मैं युग की पीढ़ी के साथ नहीं। ये भी तो एक दर्द है रचनाकार का, जो वहाँ पर उनकी डायरियों में अभिव्यक्त हुआ है। डायरियों में आत्मनिरीक्षण, विश्लेषण वे बहुत तटस्थ या कहे कि कठोर होकर भी करते दिखते हैं। आसान नहीं होता अपने आप को कटघरे में खड़ा करके सोचना, देखना। कल बात हो रही थी कि किस तरह से जिंदगी के अलग-अलग मोड़ों पर दोस्तों ने काफ़ी मदद की उनकी। अब वे इस बात को कहते हैं एक अलग अंदाज में, खुद को देखते हैं एक अलग अंदाज में, और इससे देखिए कि बार-बार संभवतः चीज़ें वे भूल रहे थे। नल पर मुझे हमेशा किसी के लिए कुछ न कुछ छोड़ाना, किसी चोर के लिए अपनी कोई चीज़ जो रोज़ की ज़रूरतों में हो या जिस पर गोया मुफ्त में मुझे दुगना खर्च करना चाहिए था, गोया कि दुकानदार को चूंकि मैं लुटने नहीं दे सका, अफसोस, इसलिए किसी काइया चोर के लिए अवचेतन में खुशी-खुशी छोड़ाया, ताकि ब्रैकेट में लिखते बेशक यही वजह है, ताकि मैं अपने आप को करुणा के लिए किसी के सामने पेश कर सकूं। यह अवचेतन की मांग क्यों रहती है? क्यों अपनी जरूरी चीजें, कविता की पांडुलिपियां और डायरियां, गुलबंद, पहनने के कपड़े, ऐनक का डिब्बा, बिस्तर बांधने और सुखाने के लिए कपड़ा टांगने की रस्सी, चम्मच, साबुन और क्या हो गया है मुझको आखिर? क्या चाहता हूं मैं? अपने को जलील ही करना, मुश्किल में ही अपने आप को देखना। क्या मैं किसी ऐसे पात्र का अभिनय करता और करना चाहता हूं जो निरीह लगे, भूलने वाला, भोला, पवित्र?
और आगे वो कहते हैं कि शायद मकसद यह है कि जो मुझे मदद देते हैं उनका रुपया फिजूल जाया हो, क्योंकि वो चीज़ें जो भूल आ रहे हैं। हाँ, या शायद मकसद यह है कि जो मुझे मदद देते हैं उनका रुपया फिजूल जाया हो, मुफ्त का पैसा मुफ्त खोरी के पास जाए। मुफ्त खोरी की आदत खुद जो डाल रखी है, इसीलिए स्वाभाविक यही है और उपचेतन को सुकून शायद इसी में मिलता है। अपनी पूरी बात यहाँ पर वो करते हैं। शमशेर मानवीय करुणा का गहरा एहसास लिए जीवन की विषमताओं से उत्पन्न पीड़ा व्यथा को भोगते हुए हमेशा आगे बढ़ते दिखते हैं। एक जगह पर हमने, मैंने पढ़ा कि शमशेर ने कभी भी डटकर परिस्थिति का सामना नहीं किया और शायद ये अ, संस्कार उनको अपनी माताजी से मिला। एक प्रसंग वहाँ पर वो अ, कहते हैं कि जब माताजी उनकी ससुराल गई थी और सासू माता ने अ, चक्की पर आटा पीसने के लिए कहा था, उसके बाद उनके हाथों में फफोले आए और उसके बाद वो कभी अपने ससुराल नहीं गई। और शायद कुछ ये वजह है कि शमशेर भी अब परिस्थिति का सामना डट कर नहीं कर सके, ऐसा आ, मैंने उसमें पढ़ा। डायरियों में जाओ तो ऐसा मालूम नहीं होता। जब वे कम्यून में रहते थे, वहाँ सन पचपन पाँच जून की डायरी में लिखते हैं, शीला किस कदर मासूम और कोमल, किस कदर कोमल बेबी है, नन्ही सी जान, कम्युनिस्ट की छोटी सी बच्ची, कम्यून में पलने वाली। उसका पिता सौ रुपए की नौकरी प्रेस में करता है और कर्जा अभी तक नहीं चुका पाया है। आज छः तारीख है और पास कुछ बकाया नहीं बचा है। मन स्थिर नहीं है। आगे लिखते हैं उसी डायरी में, थका हुआ इंसान, एक नौजवान जो गुमशुदगी के आलम में है मगर किसी को मालूम नहीं होने देना चाहता, और जो किसी को मालूम नहीं होने देना चाहता वो डट कर सामना कर रहा होता है, ऐसा आ, मुझे मालूम हुआ है।
शमशेर ने अपनी डायरियों में समकालीन रचनाओं पर, साहित्य से जुड़े प्रश्नों पर, आलोचना पर भी चिंतन किया है और कई बार तो यह चिंतन बिल्कुल सूत्र बनकर डायरियों में मिलता है। फरवरी चौवन की डायरी में वो लिखते हैं, प्रयोगवाद नर्वस ब्रेकडाउन का आर्ट है, या तो उससे पैदा होता है या उस तरफ ले जाता है। एक और सूत्र उनकी डायरी से निकलता है, दरअसल हम मौजूदा साहित्य का इतनी गहराई से अध्ययन नहीं करते जितना कि करना चाहिए। या क्यों अकेला हो जाता है इंसान, खास तौर पर एक साहित्यिक। नए साहित्य की चेतना उदार है, ऊर्ध्वमुखी है। उदार के मानी ऊर्ध्वमुखी से तात्पर्य, ये प्रश्न वो वहां पर छोड़ते थे। क्या टेक, तुक, छंद कुछ ऐसी चीजें हैं जो सहज मानवीय निश्चल अनुभूति और उनकी अकृत्रिम भूमि के लिए रोड़ा है? मगर सबसे बड़ी चीज है, वे एक जगह लिखते हैं, सुरुचि, साहित्यिक सुरुचि। लौट आ और पांखुरी Shamsher Bahadur Singh शीर्षक संस्मरण के आरंभ में केशव चंद्र शर्मा ने लिखा है कि आज भी हिंदी आलोचना का यह दुर्भाग्य है कि उसके पास शमशेर जैसे कवियों के महत्व को आंकने के लिए कोई प्रतिमान उपलब्ध नहीं है। संप्रति जो उपलब्ध है वे शमशेर की संकुल काव्यानुभूति को समेटने के लिए अपर्याप्त तो है ही, साथ ही उस रचनाकार को छोटा करते हैं। इसीलिए शमशेर के जीवन काल में उनके पूरे बड़प्पन का बोध न तो हिंदी जगत को हुआ न खुद शमशेर को उसका कभी एहसास हुआ। शमशेर जी के लिए एक मायने में अच्छा ही हुआ। ये केशव चंद्र वर्मा जी लिखते हैं संस्मरण में। लेकिन डायरी में मैं क्या पाती हूँ? डायरी में देखिए, वे लिखते हैं, लंबी डायरी है उस दिन की ये, लेकिन आखिर में एक प्रश्न वो करते हैं जहाँ पर मैं इस संस्मरण का जो अभी उद्धरण मैंने दिया उसके साथ इसकी कड़ी जोड़ती हूँ कि शायर के नज़रिए से क्यों नहीं सोचा जाता। यदि शायर के नज़रिए से सोचना शुरू हो तो अपने आप आलोचना की कसौटी शायद मिल जाए। यहाँ पर वे कहते हैं, आलोचक के सम्मुख एक बुनियादी सवाल रखते हुए कि शायर के नज़रिए से क्यों नहीं सोचा जाता।
कल बात शैली को लेकर भी हुई, भाषा को लेकर भी हुई। सितंबर 1945 की एक डायरी में उन्होंने लिखा है। डायरी के आरंभ में ही वो कोष्टक में लिखते हैं, शैली के संबंध में कुछ बातें अपने दिल में याद रखने के लिए। और वहाँ पर पॉइंट वाइज ग्यारह पॉइंट ग्यारह सूत्री कार्यक्रम यहाँ पर वो देते हैं खुद को दिल में रखने के लिए, याद के लिए। कोई समास न हो, जिसको समझ ले एकदम आसानी से आंख पड़ते ही, जो पढ़कर भुलाया न जा सके, जिसे कोई भी पढ़े बगैर न रहे, जो एक बार पढ़ने पर ही याद हो जाए, जिसको पढ़कर कहे कि बात सोलह आने खरी है, जो हर बार पढ़ने पर ताज़ा लगे, जो एक अपढ़ तक भी पहुंच जाए।